Hey guys, welcome to M N M M P T NAATI. आज की जो वीडियो है वो है इस बारे में कि हमें PTE की एग्ज़ाम देनी है और हमें 50 ईच चाहिए, जो कि इक्विवेलेंट टू आईएल्स 6 बैंड है। तो हम वो 50 ईच कैसे लें, हमें कौन से टॉपिक्स की तैयारी करनी चाहिए, कौन से टॉपिक्स की तैयारी नहीं करनी चाहिए ताकि हम अपना ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करें, और हमें कैसे तैयारी करनी चाहिए, क्या Study Plan होना चाहिए सो that हमारा जो 50 ईच है वो एक महीने से भी कम टाइम में हमें आ जाए। और इस वीडियो को शुरू करने से पहले मुझे कुछ चीज़ें आपसे शेयर करनी है। अगर आप NAATI की भी तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो हिंदी हो, पंजाबी हो या गुजराती हो, तो अगर आपको प्रिडिक्शन फाइल चाहिए, यानी कि जो मोस्ट रिपीटेड Exam dialogues हैं, ठीक है, और वोकैबुलरी लिस्ट है, अगर आपको वो चाहिए, या वन ऑन वन कंसल्टेशन चाहिए, या फिर एक कोई कोचिंग सेशन चाहिए किसी भी लैंग्वेज के लिए, सेम चीज़ PTE के लिए, अगर आप वन ऑन वन कंसल्टेशन चाहते हैं, आपको लगता है कि नहीं मुझे कोचिंग की ज़रूरत नहीं है, लेकिन एक आधा सेशन लेने से मुझे आइडिया आ जाएगा मुझे क्या करना है, या एक फुल मॉक टेस्ट फीडबैक मिल जाए मुझे तो बहुत है मेरे लिए, या एक प्रॉपर डिटेल्ड कोचिंग सेशन चाहिए, ये कोई भी कंसर्न्स है तो आप हमें Instagram या Facebook मैसेंजर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। आप सर्च करिए इस, अ, चैनल का नाम जो कि है M N M M P T NAATI, आपको हम मिल जाएंगे। आप हमें टेक्स्ट करिए और उसके बाद हम आपसे बात कर सकते हैं कि भैया आपको क्या करना है, कैसे करना है और हम आपकी कैसे हेल्प कर सकते हैं। तो सबसे पहली चीज़ मुझे ये बतानी है कि 50 ईच लाने के लिए आपको सारे टॉपिक्स पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। 20 टॉपिक्स है PTE में, 20 टॉपिक्स पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि आप अपना टाइम वेस्ट करेंगे। तो पहले उन टॉपिक्स की लिस्ट देखते हैं जो आपको पढ़ने हैं और सिर्फ वही टॉपिक्स करके जाइए, आराम से 50 ईच आ जाएंगे। तो पहले इन टॉपिक्स के लिस्ट को देखते हैं। 20 में से मैं कहूँगा कि आपको सिर्फ 8 टॉपिक्स हैं जो अच्छे से पढ़ने हैं और इन 8 टॉपिक्स को आपको परफेक्टली करना है। चाहे आप कोई भी प्लेटफॉर्म यूज़ कर रहे हैं, कोई भी सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हैं प्रैक्टिस करने के लिए, उससे कोई ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा नहीं, पर जो भी प्लेटफॉर्म यूज़ करिए ये मेक श्योर करिए कि ये जो 8 टॉपिक्स है आप जितने ज़्यादा क्वेश्चंस हो सके उतने ज़्यादा क्वेश्चंस प्रैक्टिस करिए। जितने ज़्यादा क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस करेंगे उतना अच्छा आपको एग्जाम में रहेगा, उतना जल्दी आप सॉल्व कर पाएंगे। तो वो टॉपिक्स हैं रीड अलाउड, रिपीट सेंटेंस और डिस्क्राइब इमेज, जो कि तीनों टॉपिक्स आपके Speaking सेक्शन के हैं। लेकिन रीड अलाउड हमें पता है कि बहुत ज़्यादा नंबर देता है रीडिंग को और रिपीट सेंटेंस लिसनिंग को नंबर देता है और डिस्क्राइब इमेज सिर्फ Speaking को नंबर देता है। तो हमें इन तीनों टॉपिक्स को बहुत अच्छे से करना है। फिर नेक्स्ट आपको आना है सीधा रीडिंग सेक्शन पे। रीडिंग सेक्शन में जो दोनों टाइप्स की फिल इन द ब्लैंक्स है, यानी रीडिंग राइटिंग जो कि हम कॉलोकेशन ब्लैंक्स भी बोलते हैं, और reading fill in the blanks जो कि ग्रामर के रूल्स के ऊपर बेस्ड होती है, इन दोनों टाइप्स की ब्लैंक्स को आपको बहुत अच्छे से तैयार करना है।
इसके अलावा आप लिसनिंग सेक्शन पे चले जाइए, उसमें राइट फ्रॉम डिक्टेशन, जैसा कि मैं कहता हूँ कि वो इस एग्ज़ाम का किंग टॉपिक है, सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि उसके नंबर बहुत बहुत ज़्यादा है। Approximately 40 marks in listening and approximately 40 marks in writing, अगर आपको चार क्वेश्चंस आ गए तो, जो कि ज़्यादातर लोगों को आ ही जाते हैं। और उसके अलावा fill in the blanks listening और हाईलाइट इनकरेक्ट वर्ड्स। तो अगर आप टोटल करें तो आपको ये आठ टॉपिक्स पढ़ने हैं। इसके अलावा जो टॉपिक्स हैं, मैं ये नहीं कहता कि वो अच्छे नहीं हैं या इम्पोर्टेंट नहीं है, पर 50 ईच अगर लेना है तो इतना मोर देन इनफ है। ऐसा नहीं है कि इतना करने से आपको जस्ट बॉर्डर लाइन 50 आएंगे, ऐसा नहीं है। आराम से 50 आप क्रॉस कर लोगे, क्योंकि हमें टाइम भी बचाना है और हमें उन टॉपिक्स पे फोकस करना है जिनको करने से हमें कम से कम समय में ये स्कोर आ जाए। तो मैं एक Study Plan आपको ऐसा बताऊंगा जो अगर आप फॉलो करते हैं तो आराम से एक महीने से कम टाइम में तो आप 50 ईच ले ही लोगे। सबसे पहली चीज़ हमें ये डिसाइड करनी है कि जब आप प्रैक्टिस करते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि आपका वीकनेस क्या है और आपकी जो स्ट्रेंथ है वो क्या है। जब आप रीडिंग के क्वेश्चंस करेंगे, जब आप लिसनिंग सेक्शन करेंगे और या जब आप Speaking के सेक्शन को करेंगे, तब आपको पता चल जाएगा कि नहीं, मेरा जो कंफर्ट जोन है वो फॉर एग्जांपल लिसनिंग है और मेरा जो कम्फ मतलब मेरी जो वीकनेस है वो फॉर एग्जांपल Speaking है। हर स्टूडेंट का अलग होगा, लेकिन एक एग्जांपल लेके चलते हैं। तो जो आपको लगे कि आपकी वीकनेस है वो आपको मेक श्योर करना है कि आप वो एवरी सिंगल डे प्रैक्टिस करें और उस वीकनेस को अपनी स्ट्रेंथ में कन्वर्ट करें। तो सेवन डेज अ वीक आपको उस टॉपिक की प्रैक्टिस करनी चाहिए। Whereas on the other hand अगर आपको लगता है कि नहीं, मैं लिसनिंग में काफ़ी अच्छा हूँ, तो उसको आप ऑल्टरनेट डेज कर सकते हैं, उसको एवरी डे करने की ज़रूरत नहीं है। अब आप ऐसा मत सोचिएगा कि हमने इसमें Speaking के टॉपिक्स तो कवर कर लिए, इसमें रीडिंग के हमने टॉपिक्स आपको बता दिए और लिसनिंग के बता दिए, लेकिन हमें तो राइटिंग में भी 50 चाहिए और राइटिंग में तो आपने कुछ बताया ही नहीं। तो ऐसा नहीं है। अगर आप टॉपिक्स जैसे कि राइट फ्रॉम डिक्टेशन देखें या fill in the blanks listening देखें या fill in the blanks reading plus writing देखें, ये क्वेश्चंस राइटिंग को बहुत ज़्यादा नंबर देते हैं। तो अगर आप ये तीन क्वेश्चंस भी करते हैं तो आप 50 या 65 तक भी पहुंच सकते हैं। इसलिए ऐसा नहीं होता है कि क्योंकि राइटिंग सेक्शन में समराइज रिटन टेक्स्ट और एसे है तो वो अगर नहीं किया तो राइटिंग में स्कोर नहीं मिलेंगे, वो करना ही पड़ेगा, ऐसा नहीं होता है। 50 ईच के लिए इन्हीं पे फोकस करिए और किसी टॉपिक पे फोकस करने की ज़रूरत नहीं है। तो Study Plan के लिए मैं ऐसा रेकमेंड करूँगा कि आप reading, writing, fill in the blanks और reading fill in the blanks, इससे अपनी दिन की शुरुआत करिए, क्योंकि जो रीडिंग है उसमें बहुत ज़्यादा दिमाग लगता है, पढ़ना पड़ता है, सोचना पड़ता है, तो वो बहुत ज़्यादा।
एनर्जी कंज्यूमिंग होता है। आप उसको अगर रात को करेंगे जब आप थक गए हैं पूरे दिन के काम के बाद, तो शायद आपको मज़ा नहीं आएगा उसे करने में, आप लेज़ी फील करेंगे और आपको ज़्यादा टाइम लगेगा क्वेश्चन सॉल्व करने में। तो जब आप फ्रेश होते हैं अर्ली इन द मॉर्निंग, जब आपको लगे कि हाँ मैं इस समय पढ़ाई पे बहुत ज़्यादा फोकस कर सकता हूँ, वैसे टाइम पे आपको रीडिंग की ब्लैंक्स कर लेनी चाहिए। और एक ट्रिकी टॉपिक मैं कहूँगा जो होता है वो अपने दिन का करके उसको फिनिश करके साइड में कर लीजिए। तो रीडिंग राइटिंग की ब्लैंक्स लेट्स से 25 कर ली और रीडिंग की ब्लैंक्स 25 कर ली और अपना रीडिंग सेक्शन और राइटिंग सेक्शन को साइड में कर लिया, ठीक है। उसके बाद आप लिसनिंग कर सकते हैं। लिसनिंग करने में आप हमेशा राइट फ्रॉम डिक्टेशन से शुरुआत करिए, क्योंकि उससे ऊपर तो कोई टॉपिक है ही नहीं लिसनिंग में भी, ठीक है। तो पहले डिक्टेशन कर लिया, 25-30 क्वेश्चंस उसके कर लिए, और मतलब कहने का मतलब ये है कि जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है ना उनको पहले करके आप फिनिश कर लो, ताकि जितना ज़्यादा पढ़ाई करोगे उतना आप थकोगे। तो जब आप थक गए हो तो उसके बाद आप ईजी टॉपिक्स करिए। और राइट फ्रॉम डिक्टेशन आपको ये ध्यान में रखना है कि एग्जाम का लास्ट क्वेश्चन है, तो लास्ट में उन्होंने क्यों रखा है, एक तो वो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो अगर वो लास्ट में है तो बाय द टाइम आप उस क्वेश्चन तक पहुंचते हैं आप वैसे ही एग्जॉस्ट हो चुके हो, आप थक चुके हो। इसका मतलब है राइट फ्रॉम डिक्टेशन की अगर बहुत अच्छी प्रैक्टिस नहीं की है तो एग्जाम में दिक्कत होगी, क्योंकि दिमाग चलना कम हो जाता है उस टाइम तक। तो डिक्टेशन की जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकिएगा उतना कम होगा। 25 क्वेश्चन तो मैं कहता हूँ मिनिमम है, उससे नीचे तो मत ही जाइएगा, ठीक है। उससे ऊपर कर रहे हैं वेल एंड गुड, ठीक है। Fill in the blanks, listening, highlight incorrect words, दिखते बहुत आसान टॉपिक्स हैं, अरे ये तो बहुत आसान है ऐसा लगता है। कभी-कभी ऑडियो बहुत फास्ट आ जाती है, डिफ़िकल्ट वर्ड आ जाता है जिसकी स्पेलिंग नहीं आती है, तो प्लीज़ अंडर एस्टिमेट मत करिएगा इन दोनों टॉपिक्स को। और एवरी डे चाहे 5 क्वेश्चन ही प्रैक्टिस किए पर करिएगा ज़रूर। जो लास्ट सेक्शन होगा मैं कहूँगा आप वो स्पीकिंग के लिए रखिए, क्योंकि रीड अलाउड आप देखिए, चाहे रिपीट सेंटेंस देखिए, चाहे डिस्क्राइब इमेज देखिए, अगर आपके पास मोबाइल फ़ोन है, हेडफोन है, बहुत है। आपको प्रॉपर एक सिटिंग अरेंजमेंट लेके नहीं बैठना है किताब के साथ, पेन के साथ, कंप्यूटर के साथ, ठीक है। अगर वो है कोई बात नहीं, पर अगर नहीं भी है तो आप उसको ट्रैवल करते वक्त या घर के कोई काम करते वक्त भी कर सकते हैं। डिस्क्राइब इमेज आप बोल, बोलते रहिए, बोलते रहिए, टेम्पलेट याद हो जाएगा, ठीक है। रिपीट सेंटेंस सुनिए, ऑडियो बोलिए, सुनिए और बोलिए। इससे क्या होगा, अगर आप कुछ काम कर रहे हैं उसके साथ साथ आप अपना टाइम यूज़ कर रहे हैं स्पीकिंग को करने में। ऑब्वियसली रीड अलाउड वैसे नहीं हो सकता है क्योंकि आपको पहले पढ़ना पड़ेगा, उसको प्रिपेयर करना पड़ेगा और आप फिर बोलेंगे, लेकिन डिस्क्राइब इमेज और रिपीट सेंटेंस तो आप डेफिनेटली कर सकते हैं। और उन्हें ट्राई करिए ऐसे टाइम पे करने का जब आप किसी काम में व्यस्त हैं, कुछ कर रहे हैं, तो उससे क्या होगा कि आपका टाइम जो है वो यूटिलाइज हो जाएगा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की प्रैक्टिस में। स्पेशली रिपीट सेंटेंस तो मैं कहूँगा आप ऐसे ही करिए, क्योंकि repeat sentence one of those topics है जितने ज़्यादा क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस करेंगे उतने कम ही पड़ेंगे वो। तो थर्टी अ डे भी करें तो अच्छा रहेगा, मिनिमम थर्टी अ डे मैं कहूँगा। तो उसके लिए अगर आपके पास टाइम स्पेशली निकालना मुश्किल है तो आप अपने किसी और काम के साथ कर लीजिए, पर अगर आपके पास टाइम है पढ़ाई का तो आप आराम से बैठ के भी कर सकते हैं। डिस्क्राइब इमेज पाँच, सात, आठ, दस मैक्सिमम करिए, उससे ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। रीड अलाउड दस से पंद्रह दिन के ज़रूर करिएगा। बस ये ज़रूर मैं क्लियर करना चाहूँगा कि इन आठ टॉपिक्स को बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना है, किसी भी टॉपिक को अंडर एस्टिमेट नहीं करना है। अगर आप किसी टॉपिक में बहुत अच्छे हैं तो थोड़ी सी कम प्रैक्टिस कर लीजिए, पर प्रैक्टिस करना बंद मत करिए। और जो टॉपिक्स आपके लिए मुश्किल है उनको तो बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करिए, एवरी डे प्रैक्टिस करिए और आप आराम से एक महीने के अंदर अंदर एग्ज़ाम क्लियर कर पाएंगे। इसके अलावा आपको क्या करना चाहिए कि जब आप ये सारे टॉपिक्स पढ़ लें फिर एक फुल मॉक टेस्ट दीजिए। फुल मॉक टेस्ट देने के बाद आप हमें भी कांटेक्ट कर सकते हैं कि मैंने एक फुल मॉक टेस्ट दी है और मैं चाहूँगा कि आप मेरी फुल मॉक टेस्ट चेक करें और मुझे बताएं कि क्या मैं फिफ्टी ईच के लिए रेडी हूँ, क्या मुझे एग्ज़ाम जाकर देनी चाहिए। क्योंकि होगा कि आप जाकर एग्ज़ाम दे के आएंगे, इतना पैसा आपने इन्वेस्ट किया, फिर अगर स्कोर नहीं आता आप डिसअपॉइंट हो जाओगे और आपको अच्छा नहीं लगेगा। वो करने से पहले एक मॉक टेस्ट दे दीजिए, हमसे चेक करवा लीजिए, हम आपकी पूरी टेस्ट आपके सामने एक एक क्वेश्चन चेक कर लेंगे और आपको बता देंगे कि आप क्या गलत कर रहे हैं, क्या सही कर रहे हैं, क्या इम्प्रूवमेंट्स लानी चाहिए आपको और आपको एग्ज़ाम कब देनी चाहिए। इन सजेशंस के बाद आप एग्ज़ाम बुक करिए, जाकर पेपर दे के आइए और आपका स्कोर आ जाएगा। आई होप आपको बहुत क्लियर हो गया हो कि भाई फिफ्टी ईच अगर PTE में लेने हैं तो कैसे लेने हैं, क्या करें क्या ना करें। पर अगर आपको कोई भी क्वेश्चंस है तो आप यहाँ कमेंट सेक्शन पे भी डाल सकते हैं और हम उस बारे में भी वीडियो बनाने के लिए रेडी हैं। Bye for now.